श्रीमद्भगवद्गीता के अध्याय नौ राजविद्या राजगुह्य योग का श्लोक 18 देखते हैं। पहला चरण, गतिर भरता, ग ति ती के साथ आधा र, गतिर भ ता के ऊपर आधा र, भरता। प्र प्रभु नहीं, प्र पी आर ए, प्र भू, प्रभु, उ की मात्रा है तो विसर्ग को पढ़ेंगे हु, प्रभुहु, प्रभुहु, प्रभुहु। सा और आगे क्षी, इसको आधा क, सा के साथ साक, एंड then श से षटकोण वाले पे पूरे बड़े ई की मात्रा, साक्षी। पहला चरण रिपीट, गतिर्भर्ता प्रभु साक्षी। सेकंड चरण, निवास, स में अ मिक्स करेंगे, निवास, स में अ की मात्रा है तो विसर्ग को पढ़ेंगे ह, निवास। शरण, तीनों अक्षर पूरे पूरे, शरण शब्द पूरा होने के बाद ण पे अनुस्वार आधा म, शरणम। सु, ह के नीचे, ह के अंदर जो मात्रा है वो है री से ऋषि की। आप लोग ये जानते हैं कि कोई भी, जैसे कृष्ण के अंदर जो मात्रा रहती है ना क के नीचे, वो होती क्री, वैसे ये ह के अंदर मात्रा री, एच आर आई, सुहृत, सुहृत, आधा तर सुहृत। सेकंड चरण रिपीट, निवासः शरणम सुहृत, सुहृत नहीं बोल रहे, सुहृत। पहला और दूसरा चरण रिपीट, गतिर्भर्ता प्रभु साक्षी निवासः शरणम सुहृत। तीसरा चरण, प्र, वही चीज जो प्रभु में देखी थी वही प्र भ व, भ व में भी अ मिक्स करेंगे, प्रभवः, व में अ की मात्रा विसर्ग को पढ़ेंगे ह, प्रभवः। प्रलय, प्र अ मिक्स करा है, प्र ल में अ मिक्स, य में अ मिक्स, प्रलय, य में अ की मात्रा विसर्ग को पढ़ेंगे ह, प्रलयः, प्रलय नहीं, प्रलयः। आधा स, स्थानम नहीं, देखिए मैं कैसे बोलूं, स्थानम, स्थानम। तीसरा चरण रिपीट, प्रभवः प्रलयस्थानम। चौथा चरण, निधा न, शब्द पूरा होने के बाद न पर अनुस्वार आधा म, निधानम। बीज ब पे बड़ी ई की मात्रा बीज, म, म के साथ आधा व और य मव्य और य के साथ आधा म, मव्ययम। कुछ इसको व्ययम ये नहीं पढ़ना है, ध्यान से सुनेंगे पहले मव्य एंड then य के साथ आधा म यम, मव्ययम। चौथा चरण रिपीट, निधानम बीजमव्ययम। तीसरा और चौथा चरण साथ में। प्रभवः प्रलयस्थानं बीज निधानं बीजमव्ययम। पूरे श्लोक का उच्चारण एक साथ। गतिर्भर्ता प्रभुः साक्षी निवासः शरणं सुहृत् प्रभवः प्रलयस्थानं निधानं बीजमव्ययम्। सबको साथ साथ बोलना है। गतिर्भर्ता प्रभुः साक्षी निवासः शरणं सुहृत् प्रभवः प्रलयस्थानं निधानं बीजमव्ययम्। श्लोक का अर्थ देखेंगे। अभी तक भगवान अर्जुन को बता रहे हैं कि भगवान क्या क्या थे। क्रतु, यज्ञ, स्वधा, औषधि, मंत्र, घी, अग्नि और हवन रूप, ये सब कुछ भगवान ने अपने बारे में बताया कि मैं ये सब कुछ हूँ। जो औका ये औकार स्वरूप मतलब ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, वो सब कुछ भी भगवान ही है। आगे क्या बोल रहे हैं भगवान? गतिर भर्ता प्रभु साक्षी। देखिए गतिर भर्ता, गति का अर्थ गति, भर्ता यानी भर्ता, प्रभु यानी प्रभु, साक्षी यानी साक्षी, निवास निवास यानी जो रहने की जगह होती है, शरणम शरण लेना यानी किसी का सहारा लेना, उसके आश्रय में जाना, सुहृत, सुहृत वो होते हैं जो आप उनकी, जिसे हम सुहृत भी कहते हैं, जो आप उनके साथ अच्छा करें चाहे बुरा करें, कुछ भी करें वो अच्छा करेंगे, एक्सपेक्टेशन नहीं। मित्र जो होता है वो आप अगर अच्छा करोगे तो आपके साथ अच्छा करेगा, अगर आप बुरा करोगे तो वो फिर मित्र नहीं रहेगा, वापस आपके साथ बुरा भी कर देगा। बट सुहृद जो होता है उसको सामने वाले से कुछ भी हो पर वो हमेशा सबके साथ में अच्छा ही करता है, भलाई करता है। निवास शरणम सुहृद। प्रभवः, प्रभव यानी जहां से किसी भी चीज की प्रभव, भव यानी होना, जहां से किसी भी चीज की उत्पत्ति होती है। प्रलय, प्रलय यानी जहां प्रलय होता है, स्थानम स्थान जगह, निधानम, निधान यानी होता है किसी भी चीज का भंडार। निधान मव्य, निधानम बीजमव्ययम, तो बीज यानी भगवान अपने लिए बोल रहे हैं, और मव्ययम इसमें बीजम आधा म इसके साथ जुड़ जाएगा, और म में जो अमिक्स हुआ था वो अव्ययम अलग शब्द हुआ। अव्यय यानी अविनाशी, जिसका नाश नहीं होता। तो भगवान पूरा अर्थ क्या बताते हैं, कल के श्लोक और इसके श्लोक दोनों में मिक्स होके निकलेगा। कल हमने बोला था ना सत्रहवें श्लोक में पिता हमस्य जगतो माता धाता पितामह, तो भगवान उसी चीज में बोल रहे हैं कि गति, भर्ता, प्रभु, साक्षी, निवास, सुहृद, आश्रय, उत्पत्ति, प्रलय, स्थान, भंडार और बीज, जो कैसा है अविनाशी। वो बीज कौन है? मैं ही हूँ। भगवान अपने लिए बता रहे हैं। एक एक शब्द का अर्थ हम देख चुके हैं, उसी अकॉर्डिंग इसको अर्थ निकाला है। अविनाशी सहज सुख राशि, हे नाथ हे मेरे नाथ, मैं आपको भूलू नहीं। नारायण नारायण।